हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी dhaba style paneer do pyaza की रेसिपी। सेम ढाबे वाली रेसिपी है, वही टेस्ट आपको आने वाला है। तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई कर कर ज़रूर देखिएगा, बहुत इजी है। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो यहाँ पर देखिए हमने लिया है एक पैन, इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तीन से चार टेबल स्पून ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल को गर्म कर लेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून काली मिर्च ऐड करेंगे और चार हरी इलायची ऐड कर देंगे। अब इनको देखिए हमने हल्का सा क्रैकल करेंगे और इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिसको बारीक बारीक सा चॉप कर लिया। तो प्याज ऐड कर दिए। प्याजों को इस तरह से गोल्डन फ्राई कर लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम टमाटर। तो देखिए हमने 250 ग्राम टमाटर लिए थे जिसको बारीक बारीक सा कट कर लिया। तो लाल टमाटर ले लीजिएगा और इनको ऐड करने के बाद थोड़ा सा हमने इसको पकाना है एक मिनट के लिए। उसके बाद यहाँ पर हमने देखिए एक शिमला मिर्च लिया था जिसको इस तरह से कट कर लिया, तो ये ऐड कर देंगे। और बिना काजू बिना बादाम के बना रहे हैं हम। और देखिए शिमला मिर्च जो डालेंगे ना इससे टेस्ट अच्छा आएगा। एकदम ढाबे वाले जो होते हैं ना वो इस तरह से शिमला मिर्च ऐड करते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ग्रेवी। अब देखिए हल्का सा सौटे करने के बाद अब इसमें ऐड कर दिया हमने दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर दो छोटे चम्मच हमने धनिया पाउडर ऐड कर दिया। अब एक छोटे चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे। तो नमक यहाँ पर हमने देखिए one and half teaspoon, डेढ़ छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया। अब इनको थोड़ा सा भूनना है, तो फ्लेम को यहाँ पर लो कर लीजिएगा ताकि मसाले जले ना, और थोड़ा सा भून लीजिएगा। अब कवर कर देंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद यहाँ पर हमने तीन से चार मिनट के लिए कवर कर देना है ताकि टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। हमने पानी वगैरह अभी ऐड नहीं किया है। जो टमाटर ने पानी रिलीज़ किया उसमें दो से तीन मिनट हमने भून लिया है लो फ्लेम पर। तो ये देखिए खूब अच्छे से यहाँ पर मसाला भुन चुका है। तो पहले हमने ऐसे ही मसाले को भून लिया। अब इसमें हमने एक कप पानी ऐड करना है और खूब अच्छे से अब मसाले को हमें पानी के साथ मिक्स कर कर इसको भूनना है। तो कवर कर देंगे। कवर करने के बाद पाँच से छः मिनट हम इसको भूनने के लिए छोड़ देंगे ताकि टमाटर भी अच्छे से गल जाए, शिमला मिर्च, बाकी हमने जो भी मसाले जो डाले हैं ना वो अच्छे से पक जाएं। तो देखिए यहाँ पर पाँच से छः मिनट बाद हमने खोल कर देख लिया है। अब ये खूब अच्छे से पक चुका है। ये देखिए इस तरह से हमने बिल्कुल नहीं भूना है, थोड़ी थोड़ी सी ग्रेवी है इसमें। अब यहाँ पर हमने एक मिक्सी जार लिया है। ये सभी जो पेस्ट है ना ठंडा हो गया मिक्सचर, उसके बाद मिक्सी जार में ऐड कर दिया। इस, ये मिक्सचर पीसने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो का रॉयल मिक्सर ग्राइंडर। इसका परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो चेक कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से इसको ब्लेंड कर लिया। ये देखिए एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया। अब यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया, इसमें ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो जाएगा तब यहाँ पर हमने लिया है 300 ग्राम पनीर। पनीर को यहाँ पर हमने लंबे लंबे क्यूब्स में कट कर लिया है, ये देखिए इस तरह से। अब इनको करना है हमें फ्राई। तो पनीर को हमें गोल्डन फ्राई करना है। ये देखिए इस तरह से कलर चेंज हो गया। इसके बाद हमने इसकी साइड चेंज कर कर दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन कर लिया। अब प्याज हमने देखिए दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, इसको इस तरह से शेल्स में निकाल लिया। छोटे साइज़ के ले लीजिएगा। तो देखिए पनीर फ्राई हो चुका है, इसको बाहर निकाल लेंगे। और प्याजों को भी हमने हल्का सा सौटे कर लिया, तो उसको भी हमने निकाल लिया। अब जो पैन में ऑयल बचा था ना, वही ऑयल हमने दूसरे पैन में ऐड कर दिया। आप चाहें सेम पैन में ही बना सकते हैं। ऑयल को गर्म करने के बाद इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड कर दिया, एक मुट्ठी हरे धनिया ऐड कर देना है कट किया हुआ, एक टेबल स्पून एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। और आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर लीजिएगा और इसमें ऐड करेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर हमने देखिए एक टीस्पून एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया। हल्का सा इसको सौटे किया, उसके बाद ही यहाँ पर हमने ग्रेवी ऐड कर दी। बिल्कुल पकाना नहीं है, मिर्ची डालने के बाद फ़ौरन से ही हमने ग्रेवी ऐड कर दी और दो छोटे चम्मच हमने यहाँ पर किचन किंग मसाला ऐड कर दिया। किसी भी ब्रांड का आप ले लीजिएगा किचन किंग मसाला। और अच्छे से हमने यहाँ पर ग्रेवी को भूनना है। तो फ्लेम को यहाँ पर लो टू मीडियम कर लीजिएगा, खूब अच्छे से भून लीजिएगा। भूनने के साथ ही यहाँ पर हमने देखिए एक क्यूब पनीर का बचा कर रखा हुआ था, तो वो इस तरह से कद्दूकश कर कर ऐड कर देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, जो ढाबे में होता है ना वो इसी तरह बनाया जाता है। अब यहाँ पर देखिए हमने एक छोटा चम्मच चीनी ऐड कर दी और हाफ कप हमने यहाँ पर क्रीम ऐड कर दिया और एक मुट्ठी हरे धनिया। अब अच्छे से ग्रेवी को हमें यह पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर, चलाते रहिएगा पकाते रहिएगा। इस तरह से जब ऑयल सेपरेट हो जाए ना, खूब अच्छे से ग्रेवी पक जाए, तब इसमें वन टेबल स्पून हमने बटर ऐड कर दिया। और बटर ऐड करने के बाद अब इसमें ऐड करना है पनीर और प्याज जो हमने फ्राई कर कर रखे हुए थे ना, वो ऐड कर देंगे। खूब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा हरे धनिया भी ऐड कर दिया था। अब ये अच्छे से पक चुका है। देखिए ऑयल ऊपर आने लगा है सरफेस पर। इस तरह की कंसिस्टेंसी होना चाहिए। बस ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो यहाँ पर हम सर्व कर लेंगे। आप इसको सर्व कर सकते हैं तंदूरी रोटी के साथ। यहाँ पर मैं अपनी होममेड तंदूरी रोटी के साथ इसको सर्व कर रही हूँ, या फिर चपाती के साथ, राइस के साथ, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी रेसिपी है। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।